हेलो एवरीबन गुड मोर्णिंग टु अलोभ यू डिसी मसीन एंड ट्रांस्पोमर जह माबले चैप्टन नंबर बे विशे वाद करता आता चैप्टन नंबर बे माबने लगलग प्रकाना जनेटर हाता ए जनेटर विशेनों टोपिक पूर्णा करया पची एक खुब जैओ नानो टोपिक ए टोपिक विशे नहीं आज आने वाद करी शू तब गरीटल प्रतिरोण यह यह प्रेटल प्रकान नो और रेजिस्टनस वढाशी क्रिटल रेजिस्टनस ने वाद करता प्याला प्रथम तो आपने आम जिजए दीसी जनेटर हुए ये डिसी जनेटर मां वल्टेज जारे आपने बिल्डप करवो होई जारे आपने वल्टेज प्यादा करवो होई जारे आपने आर्मेचन ने प्राइम मुवर नी मदत्ती फेराऊता होई तो ये फिर वे आपची DC generator मां वल्टेद बिल्डप थाओ माटे नी के लिक शरत हो जो एचे ये शरत हो जो आपनों DC generator परिपूना करतु हो ये पोते जड़ब थी वल्टेद बिल्डप करी सकाए चे अने वल्टेद बिल्डप कराओ माटे नी एक सरत पण अने घणी सकाई क्यानू critical प्रती रोध क्यों होगो जोई है तो ए critical प्रती रोध क्या वाई ए विशनी महाहिती आपने आजना लेक्चर मा मेडवीशू तो सव प्रतम तो critical प्रती रोध नी महाहिती मेडवता पहला आपने DC जनेटर नी magnetizing characteristic विशनों ख्याल हो जोई है अपने अगाव पन कीदु होतु कि DC जनेटर नी mainly बे प्रकानी characteristic होई magnetizing characteristic अने load characteristic जे magnetizing characteristic होई ए फिल्ड करंट IF अने terminal voltage V माटे दोरवामा आउती होई छे तो ए बनने characteristic माथी आपने वाद करीशू magnetizing characteristic नी ए magnetizing characteristic ने concept पर थी critical प्रतीरोध क्वाने क्या वाई एनी आपने ख्याल मेडवीशू परन्तु खास आपने ये वस्तु याद राखीशू कि कोईपण प्रकानी DC जनेरेटर होई ए DC जनेरेटर मा voltage build-up करवा माटे critical प्रतीरोध नी सरत परिपूर्ण थायली होवी जोई ये ये आनों जे critical प्रतीरोध होई ए critical प्रतीरोध माग्या मुझबनों थावो जोई ये जो ये प्रमायनों न थाय तो आप मुझे DC जनेरेटर होई ए DC जनेर वल्टेद बिल्डप करी शक्तू न थी ये जारे आपने आर्मेचर ने फेर वीशू तो ए वखाते पने पोथे वल्टेद प्यादा करी शक्तू न थी इटला माटे critical प्रतीरोध जे नानो टोपिक छे परन्तु वल्टेद बिल्डप थावा खुब जेक अगत्यानों पासू गणी शकाए तो critical प्रतीरोध ने क्वाने क्यावाई ये आपने आनी magnetizing characteristic द्वारा समझेशू आई आपने definition आपे लीशे जोई शकाए कि जे आपने magnetizing characteristic हती एग ना ओरीजिन माथी आपने tangent दोरीशू एटले जे जग्या एथी आपने magnetizing characteristic सरूथ हती होई तो ए जग्या है आपने tangent दोरीशू एटेंजेंड माझे आपने धाड़ मर्छे ये धाड़ पर्थी आपनने जे अउरोध मर्छे एव रोध ने आपने कहीशू critical प्रती रोध फिगर द्वारा समझीशू आपने यहाँ जोई शकाए क्या रिते प्रताम तो आपने magnetizing characteristic दोरीशू आपने ख्याल छे के magnetizing characteristic हम्मेशा टर्मिनल वल्टेज वी अने फिल्ड करंट आई एप आप बन्ने वाचे दोरवामा आउती होई छे तो आरी ते आपने magnetizing characteristic हादी हावे जे रिते critical प्रती रोध ने आपने वाद करी तो critical प्रती रोध मा आपने जे magnetizing characteristic होई ये magnetizing characteristic ना origin मा आपने एक tangent ड्रोग करीशू tangent एटले के जे आपने परपेंडिकुलर जे line ड्रोग करीशे ना origin मा थी आने आपने origin के आवाई कि जे जग्या आए थी characteristic नी सरू आथ थी होई तो ए origin मा थी आपने एक tangent ड्रोग करीशू तो ये जो इसका आए त्या आपने tangent ड्रोग करीशू आने tangent ड्रो करीश आपची ग्राफ उपर थी आपने ब्य tribes value मेर भी श्यू येंआ जो इसका आए क्या आपने ये ये ती ब्या किम्मत मरसे कई ब्या किम्मत मरसे तो आ.2 पर आपने एक voltage मरसे, voltage नी किम्मत मरसे आ.2 पर आपने करांणी किम्मत मरसे करन्ट नी किम्बत माटे आपने क्याम ISH लग्यू तो यहां आपने संड प्रकाननों वैंडिंग कनेक करेलू छे ले करन्ट जे पसार था यहने आपने कईशू ISH प्रकाननों करन्ट अन्य आ बनने पर्थी हमना नियम पर्थी आपनने ख्याल छे के V by ISH तो यहना पर्थी आपनने कोनी वैल्यू मर्षे कोई एक प्रकाननों रेजिस्टन्स मर्षे आज यह किम्बत मर्थे यहने आपने क्याईशू critical प्रतिरोथ तो आरीते सव प्रथम जे magnetizing characteristic होए यह magnetizing characteristic नों जे field current ने कीम्बत मर्षे एक field current तरीके आपने शंट वाइन्डिंग लिदू छेटला माटे field current माँ आपने शंट current ISS लाइशू और वी बागे ISS नों गुणोत्तर लाइशू तो बन्ने ना गुणोत्तर पर्थे आपने resistance आन्नी कीम्बत मर्षे और ए रेजिस्टन्स ने आपने क्याईशू critical प्रकाननों प्रतिरोथ हवे जे वस्तों आपने समझवानी शाहिए कि आ क्रिडिकल प्रतिरोथ माँ हवे आपने यह सर्कीट माँ वाद करीशू कि आपने जे सर्कीट आपेली शाहिए यह मैं एक तो आपनू शंट प्रकाननों वाइंडिंग छे और यह भी जो एक प्रकाननों प्रतिरोथ आपनने आपेलो छे तो जे संट वाइंडिंग नो प्रतिरोथ छे एने आपने कैशू रैजिस्टन्स ओप संट वाइंडिंग आरेसेज शप्पोज आपने दारी लाइशू कि आई यह जे रैजिस्टन्स छे एनो प्रतिरोथ आपनों आर जेटलो थाई छे तो हवे आपनी जे सर्कीट है यह आपेली छे आपनी सर्कीट यह सर्कीट नो कुल प्रतिरोथ केटलो थाई आपनी सर्कीट नो कुल प्रतिरोथ थाई आपनी सर्कीट नो कुल प्रतिरोथ थाई अहिया जे आपनों आपेलो थे ए आपनों कृटिकल प्रतिरोथ आपेलो थे तो ए बन्ने मा आज ए किम्मत थती होए आरेसेच बत्ता आर एक इम्मत आपना कृटिकल प्रतिरोथ करता केवी होई जोई है तो के ओची होई जोई है ए वस्तुखास आपने द्यान राखवानी से सपोज आपने यूँ धारी लईए क्याई या आपना वल्टेज आपने ग्राप प्रति सपोज बसोपचास मड़े से वल्टेज आपने मड़े चे 250 आ वल्टेज ग्राप पर्थी आपने करणनी वेल्यू मड़े चे 5A तो आपनों critical प्रतिरोध केटलो थाए? critical प्रतिरोध आपनों थाए 50 UHM तो हवे यह critical प्रतिरोध आपनने मड़े चे 50 UHM तो आ केस मा आ जे किम्मत होए RSH वत्ता R ये बन्यनी किम्मत पचास ओहम करता ओची धवी जोई ये एटले के सर्कीट नो जे कूल रेजिस्टन्स होए सर्कीट नो जे कूल रेजिस्टन्स होए एक कूल रेजिस्टन्स ने किम्मत क्रिटिकल प्रतिरोद करता के भी थवी जोई ये उची थवी जोई ये आपने जे उदाहनली दुए प्रमाने क्रिटिकल प्रतिरोद पचास ओहम जो मड़तो होए तो सर्कीट ना रेजिस्टन्स ने किम्मत पचा सोहम करता ओची थवी जोई है आज सरत जो परिपूना थती होई तो ज आपनों डिसी जर्णेटर वल्टेद बिल्डप करी सके जो यह नाथी उल्टू थाए औने सर्कीट नो रेजिस्टन्स क्रिटिकल प्रतिरोद करता हो धी जाए तो आरिते खुबद नानू पधातू क्रिटिकल प्रतिरोद परन्तु जर्णेटर मा वल्टेद बिल्डप थावा माटे जैने आपने खुबद महत्वा पून गणी सकाए तो होई पसीना लेक्चर मा आपने जर्णेटर मा जे वल्टेद बिल्डप थावान होई तो ये वल्टेद बिल्डप करवा माटे जे अलग लग प्रकानी सरतो होई ये तमाम सरतो विशनी माहिती आपने होई पसीना लेक्चर मा मेडवीशू जे इते आपने वाद करी के क्रिटिकल प्रतिरोद ए खुबज महत्व अनुपद गणी सकाए कोना माटे तो जर्णेटर मा वल्टेद बिल्डप करवा माटे तो ये जर्णेटर मा अन्या पैरामीटर पण होई कि जे पैरामीटर ने परी नामे आपने जर्णेटर मा कि जे जर्णेटर आपने वल्टेद बिल्डप करी सके तो ये विश्यनी माहिती आपने हवे पचिना लेक्चर मा मेडविशू तो असारा कोचू कि आधना लेक्चर मा धरेक विध्यारतीने सारीत देख्याल आयो हसे थैंक्यू